धर्म के प्रति संसार जो नवयुवा की पीढ़ी में अंतर आया है, उसका एक बहुत बड़ा कारण है कि धर्म की सटीक परिभाषाओं से वह दूर है। धर्म उसके मायने में या तो बहुत कठिन वस्तु बन चुका है कि धर्म बहुत कठिन है, उसमें जटिलताएँ हैं, तपस्या करना ही धर्म है, ऐसा नहीं है। मैंने अभी अभी बोला ना आपको कि धर्म एक पर्टिकुलर वस्तु नहीं है कि ऐसा ही करने से, उपवास करने से ही धर्म होता है या भगवान की घंटी बजाने से ही धर्म होता है। नहीं, धर्म तो घर में भी होता है। आप दुकान में बैठे हो, आप देखते हो आपकी दुकान में एक गरीब व्यक्ति आया है, उसके पास खाने को भी नहीं है, आप अगर उसको धुतकारते हो तो आप अधर्म करते हो। और अगर आपने कभी थ्योरी धर्म की सुन रखी है मंदिरों में या जहाँ जहाँ पर भी आपको धर्म की चर्चा सुनाई जाती बड़े बड़े पंडालों में, अगर वो धर्म आपके अंतस में बसा है ना तो वो तो थ्योरी है, लेकिन उसका प्रैक्टिकल आपको आपकी प्रयोगशाला घर में ही करना है। और वो कैसे करना है, जब उस गरीब व्यक्ति को देखो और आपका हृदय कहे कि वास्तव में ये मजबूर है, वास्तव में ये तकलीफ़ में है और उसकी मदद को आप खड़े हो जाते हो तो आप धर्म करते हो। ज़रूरी नहीं है कि मंदिर में जा कर के ही आपको धर्म करना है, धर्म कहीं भी किया जा सकता है। यही हमारे नवयुवक पीढ़ी को बताने की आवश्यकता है कि धर्म करना कोई कठिन कार्य नहीं है, सेवा भी धर्म है, किसी व्यक्ति की मदद कर देना भी धर्म है, कहीं अपने हृदय को दूसरे के प्रति अच्छा बना लेना भी धर्म है, दूसरे की उन्नति के लिए, देश की उन्नति के लिए, सबके लिए अच्छा अच्छा सोचना भी धर्म है। ये सब भी तो धर्म की परिभाषाएँ हैं जिससे जो बन बन पड़ता है, जब बन पड़ता है पड़ता है वो व्यक्ति धर्म कर सकता है। धर्म कोई कठिन वस्तु नहीं है। पहले तो उसकी टेंडेंसी में यह बनाना होगा। दूसरे कुछ एक ऐसी युवा पीढ़ी भी नई जो जन्म ले रही है और उसके मन में एक चीज़ भर दी गई है कि धर्म यानी अंधविश्वास। पहले इस भ्रांति को हटाना होगा। धर्म अंधविश्वास नहीं हो सकता। धर्म को हम अच्छी तरह से व्यक्त नहीं कर पा रहे, ये हमारी कमी हो सकती है। अगर धर्म अंधविश्वास होता तो मैं युवा पीढ़ी से एक शब्द पूछता हूँ, विज्ञान ने तो आज सारी खोजें की हैं, इसके पूर्व जो संचालित होता था, अगर धर्म धर्म ग्रंथों में ही सारी चीज़ें लिखी थी कि कहाँ पर क्या है, कैसे निर्मित है, कौन कैसे चलता है, दिन कब होता है, रात्रि कब होती है, धर्म में ही ज्योतिष शास्त्र का ज्ञान दिया गया है। और उस ज्योतिष शास्त्र में पहले कह दिया जाता था कि दो अमावस्या होंगी, यानी दो दिन चंद्र नहीं निकलेगा तो वो नहीं निकलता था। ये धर्म के सच्चे होने का प्रमाण है। तो क्या बताओ, पहले ऐसी कोई गणित किसी के पास थी क्या? ऐसे कोई संसाधन थे, कोई विमान थे, कोई रॉकेट थे, कोई भी ऐसी नासा थी जो बाहर जा कर के सूर्य चंद्र के बारे में जानती थी? वह धर्म ही था जिसने सूर्य की, चंद्र की, ग्रह नक्षत्रों की गणनाओं को करके आपको बताया कि कल सूर्य ग्रहण पड़ेगा तो आप कुछ भी कर लो, आपको दिखेगा, स्पष्ट दिखेगा कि सूर्य आज ढक गया है, दिख नहीं रहा है। उसके सामने उन्होंने कह दिया अर्ध सूर्य सूर्य ग्रहण पड़ेगा तो आधा ही पड़ेगा, और वो भी ये भी बता देते थे कि कौन सा ग्रह उस ग्रह के सामने आया है।
तो जब उसकी यह थ्योरी सही है तो और बाकी थ्योरियों के लिए भी हम नकार नहीं सकते। बाकी भी चीज़ें सही हैं, बस अंतर है कि हम उनको व्यक्त नहीं कर पाते या हम नहीं समझ पाते तो वो हमारी कमी हो सकती है। धर्म में और धर्म ग्रंथों में जो लिखा है उसको हम गलत नहीं कह सकते। उसके लिए आप अच्छे विद्वानों के पास जाएँ, समझें कि ये बात किस आ, किस वस्तु से लिखी गई है। किसी से भी आप समझेंगे तो आपको समझ नहीं आएगा और आप धर्म को गलत समझ लेंगे। धर्म को जानना चाहिए। किसी भी देश को हमारा धर्म, हमारा देश जो है धर्म निरपेक्ष राष्ट्र कहा जाता था, तो हमारा देश सभी देशों में एक राजा माना जाता था। बाहर का देश का व्यक्ति जब इस भूमि पे पैर रखता था तो अपने पग उनके अपने पैर के जूते चप्पल उतार करके इस भूमि को पहले प्रणाम किया करता था, तब इस भारत भूमि में प्रवेश करता था। उस संस्कृति के हम रहने वाले हैं। हम अपने धर्म को इस तरह से छोड़ नहीं सकते, हम धर्म से वो मूड मोड़ नहीं सकते। हमारे लिए धर्म की शरण में जाना ही चाहिए। बस ये बात है, अगर आपको समझ नहीं आता तो आपको किसी अच्छे विद्वान से समझ लेना चाहिए। समझने से सारी वस्तुएं समझ आती हैं। डॉक्टर कह देता है कभी कि तुम्हें शीत हो गया है, शीत की परिभाषा समझ लो, शीत कैसे होती है, तो आपको समझ में आएगा। आप कहो नहीं ऐसा कुछ नहीं होता, तो ऐसे काम नहीं चलेगा। सब कुछ आपको जानना अनिवार्य है। जानने की इच्छा होना अच्छी वस्तु है। जब जानना चाहोगे तो ही जान पाओगे। केवल कह देने से कि ऐसा नहीं है ऐसा नहीं है, कुछ नहीं होने वाला। हर वस्तु को जानना चाहिए, जानने की इच्छा रखनी चाहिए।